Biology Axis चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं S.K.SINGH और आज आपको ह्यूमन रिप्रोडक्टिव हेल्थ को पढ़ रहे हैं और रिप्रोडक्टिव हेल्थ में हम लोग दो आ, जो है लेक्चर देखे हैं। आज तीसरा लेक्चर है। टॉपिक का नाम है MTP, medical termination of pregnancy. Pregnancy के दौरान दी जाने वाली जितने भी कंट्रासेप्टिव डिवाइसेज होते हैं उसी को हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं, चूँकि कंट्रासेप्टिव डिवाइस देने से फ़ायदा क्या है, तो कंट्रासेप्टिव डिवाइस देने से फ़ायदा ये है कि बच्चों के जन्म में अंतर रखा जा सकता है। दूसरी बात, पॉपुलेशन की जो समस्या है उससे भी निजात पाया जा सकता है। तो पॉपुलेशन जैसी समस्याओं को कंट्रोल करने के लिए या अन्य चीज़ों के लिए यह डिवाइस उपयोगी है। तो चलते हैं, सबसे पहले हम लोग इसको देखते हैं। टीवी में, टीवी में, रेडियो में इस, इसका भी ऐड आते रहता है, सहेली का, माला डी का, ये सब जितने भी है वो कंट्रासेप्टिव डिवाइस है और मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी के के अकॉर्डिंग आता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। हम लोग का जो चैप्टर है वह है रिप्रोडक्टिव हेल्थ, जो कि हम लोग के ट्वेल्थ में पढ़ना है, चैप्टर नंबर फोर में देखना है, जिसमें हम लोग दो लेक्चर देख चुके हैं। आज हम लोग का तीसरा लेक्चर है। टॉपिक का नाम है MTP, medical termination of pregnancy. इसी को हम लोग देख रहे हैं। प्रेगनेंसी के दौरान दिए जाने वाला जो डिवाइसेज, जो उपाय है, उसी को हम लोग मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी के नाम से जानते हैं। यह एक केमिकल मेथड है, केमिकल मेथड है, रासायनिक मेथड है किसका, ऑफ कंट्रासेप्टिव। ये एक रासायनिक मेथड है कंट्रासेप्टिव का। गर्भ धारण करने से बचने के लिए या बच्चों के, दो बच्चों या होने वाले जो बच्चे के जन्म में अंतर होता है उसके लिए जो इस केमिकल फार्मूला का, केमिकल प्रोसेस का अप्लाइड किया जाता है, इसी मेथड का होता है, इसी मेथड का नाम होता है केमिकल मेथड ऑफ कंट्रासेप्टिव, जिसको हम लोग अभी पढ़ रहे हैं। इसमें आता है कौन कौन चीज़, तो सबसे पहला चीज़ आता है पिल्स। पिल्स क्या होता है? पिल्स का मतलब होता है टेबलेट। टेबलेट क्या होता है? तो बच्चों के जन्म में अंतर रखने के लिए माँ के द्वारा खाई जाने वाली जो दवाइयाँ होती है उसी को हम लोग पिल्स बोलते हैं। कुछ दवाइयाँ कम इफेक्टिव होते हैं, कुछ दवाइयाँ ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। तो ये पहला चीज़ हो गया पिल्स। दूसरा हो गया इंट्रा यूटेरिन डिवाइस। इसका मतलब क्या हो गया? इंट्रा का मतलब होता है अंदर, यूटेरिन का मतलब होता है यूटेरस में, मतलब गर्भाशय में, और डिवाइस का मतलब होता है यंत्र। एक ऐसा डिवाइस जिसका उपयोग यूटेरिन, यूटेरस में किया जाता है। तीसरा जो चीज़ है वह है इम्प्लांट्स।
गर्भ के अंदर ही उसको इम्प्लांट कर दिया जाता है, जिससे गर्भ धारण करने से माँ बच सकती है। और चौथा है इंजेक्शन। ये जितने भी मेथड है, ये केमिकल मेथड है, जिसका प्रयोग करके माँ अपने बच्चों के जन्म में अंतर रख सकते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं पिल्स। पिल्स में पढ़ना है सीओसी और पीओ पीओपी। सीओसी क्या होता है? सीओ का मतलब हो गया, सीओसी का मतलब हो गया combined oral contraceptive, combined oral contraceptive. Combined का मतलब हो गया मिला जुला और ओरल का मतलब हो गया नॉर्मली खाने वाला टेबलेट की तरह, तो इसी का नाम हो गया कंबाइंड ओरल कंट्रासेप्टिव। वहीं दूसरा जो है, दूसरा जो आता है वह है POP, progesterone oral contraceptive, progesterone oral contraceptive. दो चीज हो गया। सीओसी वाला जो होता है इसमें दो चीज मिले होते हैं, कौन कौन चीज? एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन जो कि फीमेल हार्मोन है, साथ ही साथ प्रोजेस्ट्रॉन, ये दोनों से मिलकर इसको तैयार किया जाता है सीओसी का। हम लोग जो रेडियो टीवी पर ऐड आता था उस सुने होंगे सहेली। सहेली क्या है? एक टैबलेट है जिसका प्रयोग माँ के द्वारा किया जाता है और इस सहेली नाम की जो दवा है, पिल्स है, इसका, इसका जो निर्माण होता है वह लखनऊ में होता है। एक दवा की कंपनी है, इंस्टीट्यूट है जो इसको बनाती है, central drug institute of Lucknow, central drug research research institute institute. तो ये इसको बनाने का काम करती है सहेली का। और सबसे ज़्यादा ये बहुत ज़्यादा प्रभावित है क्योंकि आज से नहीं बहुत वर्षों से इसका प्रयोग जो है किया जाता रहा है माँ के द्वारा, महिलाओं के द्वारा। एक है सेंटकॉर्मा, एक जो दवा है जिसका नाम है सेंट, सेंटकॉर्मा, सेंटकॉर्मा, सेंटकॉर्मा है। ये भी एक कंट्रासेप्टिव है जिसमें केवल एस्ट्रोजन ही पाया जाता है। तो ये दो ऐसी दवाइयाँ हैं जिसका प्रयोग माँ के द्वारा किया जाता है। अब खाया कब जाता है? तो हम जानते हैं कि फीमेल में प्रेगनेंसी का टाइम एक से पाँच दिनों तक होता है। अब माँ उसको छः से लेकर इक्कीस दिनों के दौरान दवा जो है ड्रग का यूज करती है। ड्रग मतलब यहाँ पर दवा का सेंस हो गया। इसके बाद 21 दिन के बाद छोड़ देती है सात दिन के लिए, जिसमें मेंस्ट्रुअल साइकिल का पीरियड होता है। तो ये छः से ग्यारह दिनों का जो टाइमिंग होता है इसी में माँ के द्वारा जो है, चूँकि जो है इसमें दवा का सेवन किया जाता है, जो कहीं ना कहीं से ये क्या कर देता है, इस दवा के खाने से सबसे पहले जो होता है सर्वाइकल जो है सर्वाइक सर्वी सर्वाइक सर्वाइकल जो होता है, जहाँ से यूटेरस के आखिरी जो छोर होता है उसको सर्वाइकल बोलते हैं, तो वहाँ पर उस लेयर को यह पतला कर देता है, मतलब लेयर को थीन कर देता है, जिसकी वजह से जो है आगे का प्रोसेस नहीं हो पाता है। सहेली क्या है? तो ये एक एंटी एस्ट्रोजन थी, एंटी एस्ट्रोजन होता है, जो एस्ट्रोजन के लेवल को, ये हार्मोन है और एस्ट्रोजन के लेवल को बढ़ने नहीं देने में यह मदद करने का काम करता है, मतलब ये ठीक नहीं होने देने का काम करता है, मोटाई बढ़ने से रोकने का काम करता है। तो ये सहेली हो गया जो बहुत ज़्यादा कारगर है और आमतौर पे महिलाओं अपने आप को बचाने के लिए कंट्रासेप्टिव के रूप में इस दवा का प्रयोग करती है। इसके अलावा और भी कई सारा दवा है जिसका प्रयोग किया जाता है। कुछ ऐसी भी दवाइयाँ हैं जो बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है, जैसे अनवांटेड 72 बहत्तर घंटे के दौरान जो है प्रभावित करने वाला। तो जो दवाइयाँ कम समय में प्रभावित करता है वह कहीं ना कहीं से यूटेरस के वाल को इफेक्ट करता है और बाद में फीमेल में गर्भ धारण करने की समस्या जो है उत्पन्न करती है। तो जो भी दवाइयाँ जो ज़्यादा जल्दी प्रभावित करती है वो ज़्यादा ज़्यादा नुकसान करती है। कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं जो नॉर्मली लोग खाते हैं तो इससे नुकसान कम होता है। तो नुकसान तो होता ही है क्योंकि यूटेरस का जो वाल्व है इंडोमेटेरियम, वो मटेरियम अगर बार बार टूटता रहता है तो वो कहीं कहीं से सी जाता है। जैसे आ, कह सकते हैं कि पानी अगर गिरा हुआ रहता है ड्रॉपलेट तो उसको हम लोग वाइपर से क्या करते हैं, उसको दूर करते हैं। ठीक उसी तरीके से ये दवाइयाँ उस इंडोमेटेरियम को वाइपर की तरह नष्ट कर देता है, जिससे बाद में उसमें इंडोमेटेरियम बनने में प्रॉब्लम होने लगती है और माँ गर्भ धारण करने से जो है गर्भ धारण करने में समस्या उत्पन्न होने लगती है। तो इसलिए प्रेगनेंसी से को, को दूर करना ठीक है, लेकिन ऐसी दवाइयाँ का प्रयोग करें जो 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 है ज़्यादा समय के लिए हो और जल्दी जो है मतलब नुकसान नहीं करे, लेकिन जो कम समय में होता है वो ज़्यादा नुकसान करता है। तो ये हम लोग देख लिए पिल्स के बारे में। अब हम लोग दूसरा देखेंगे आईयूडी के बारे में। आईयूडी, आईयूडी क्या है? आई से हो गया इंट्रा, यू से हो गया यूटेरिन और डी का मतलब हो गया डिवाइस। एक ऐसा डिवाइस जो यूटेरस में लगाते हैं। तो यूटेरस कहाँ होता है? तो मान लीजिए फीमेल का ये रिप्रोडक्टिव ट्रैक है, इस ट्रैक में इसको मिटा देते हैं। फीमेल का ये रिप्रोडक्टिव ट्रैक है और रिप्रोडक्टिव ट्रैक में यहाँ सर्विक्स, यहाँ पे आके वेजिना, यहाँ ओवरी, यहाँ भी ओवरी का। तो ये एक, एक स्ट्रक्चर है। अब इसका इंट्रा यूटेरिन में टी शेप का एक स्ट्रक्चर होता है जिसका प्रयोग किया जाता है, जिसको यूटेरस के अंदर शिफ्ट कर दिया जाता है, जो कि गर्भधारण करने से रोकने का काम करता है, क्योंकि यह कुछ सब्सटेंस को रिलीज करता है। क्यों, क्या रिलीज करता है? तो ये कॉपर रिलीजिंग हार्मोन होता है। आईयूडीएस कॉपर रिलीजिंग हार्मोन होता है। इसमें केमिकल तो नहीं होता है, ज़्यादा मात्रा में केमिकल नहीं होता, लेकिन कॉपर की मात्रा होती है। साथ ही साथ यह कुछ ऐसे भी होती है जो हार्मोन रिलीजिंग होती है, ऐसे भी डिवाइसेज हैं जो हार्मोन रिलीज करने का काम करता है। तो दो चीज़ हो गया। इसके बाद आता है लीपर लोप।
लीपर लोप, इसी में एक डिवाइसेज है, लीप की तरह बना हुआ रहता है और जिसको फीमेल के यूटेरस में शिफ्ट शिफ्ट किया जाता है, जो केमिकल केमिकल मोटिलिटी को कम करता है। मतलब मोटिलिटी जो होता है, जितनी स्पीड है, गति है उसके अंदर, तो उस गति को कम करने के लिए इस आईयूडीएस का प्रयोग किया जाता है। तो अगर स्पीड ब्रेक हो जाएगा तो वह उस जगह पर स्पर्म जो होगा वह नहीं पहुंच पाएगा, मतलब बीच में ही नष्ट हो जाएगा, क्योंकि इतनी मात्रा में ये कॉपर को रिलीज करेगा कि रास्ते में उसकी गति को जो है डाइवर्ट करने का काम करेगा। तो ये चीज़ कॉपर टी कहलाता है। इसी में इसी में एक आता है मल्टी लोड 375, ये भी इंट्रा यूटेरिन डिवाइस है जिसका प्रयोग किया जाता है। एल एन जी ट्वेंटी, ये भी एक डिवाइस है जिसका प्रयोग किया जाता है। ऐसे डिवाइस जो कहीं ना कहीं से फीमेल के गर्भ धारण करने से रोकने के लिए खास तरह के सब्सटेंसों को, कॉपर को रिलीज करता है, जो मोबिलिटी को कम कर देता है, हार्मोन को लेवल को मेंटेन कर देता है, और हार्मोन के लेवल को कम करने से, हार्मोन लेवल में कौन सी, तो प्रोजेस्ट्रॉन को लेवल को मेंटेन कर देता है, जिसकी वजह से जो है फीमेल में गर्भ धारण करने की समस्या नहीं होती है। और इसके अलावा जो है यह ये ये जो है रिड्यूस्ड कर देता है फर्टिलिटी, मतलब reduced fertility capacity, fertility capacity. तो इन सभी चीज़ों को के लिए यह जो है इस डिवाइस का प्रयोग किया जाता है और इस डिवाइस में ये आईयूडी जो है बहुत ही कारगर होता है। तीसरा जो हम लोग चीज़ देखे थे वो था इम्प्लांटेशन, इम्प्लांट करने वाला। इम्प्लांट का मतलब होता है किसी जगह पे शिफ्ट कर देने वाला। इसी में एक चीज़ होता है नॉरप्लांट, नॉर प्लांट। ये नॉर प्लांट क्या है? एक progesterone releasing, progesterone releasing substance होता है नॉरप्लांट, जो कि जो है स्किन के अंदर, स्किन के लेयर में उसमें जो है शिफ्ट कर दिया जाता है और वो जो है प्रोजेस्ट्रॉन को रिलीज करते रहता है। तो इसके माध्यम से भी कहीं ना कहीं से गर्भ का धारण करने की समस्या से निजात पाया जा सकता है। चौथा है इंजेक्शन। इंजेक्शन क्या है? तो इंजेक्शन का मतलब हम समझते हैं सुई होता है, ठीक है। तो ये होता है इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन एक ऐसा इंजेक्शन जिसको हम लोग मस्कू मसल के अंदर इंजेक्ट करने का काम करते हैं, उसी को इंट्रा इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के नाम से जानते हैं, जिसमें आता है डेपो डेपो इंजेक्शन, डोपा कह सकते हैं, डोपा इंजेक्शन, जिसका जो है मसल के अंदर उसको शिफ्ट कर दिया जाता है। या इसी में एक आता है एग्जाम्पल इसका है डोपा डोपा प्रोभा करके जो है एक इंजेक्शन आता है, जिसका प्रयोग जो है ये प्रोवेरा प्रोवेरा करके आता है, जिसका प्रयोग जो है फीमेल के में इंजेक्शन के माध्यम से पहुंचाया जाता है। सबसे ज़्यादा जो फीमेल यूज करती है इसमें आईयूडी जो है ये ज़्यादा यूजुअल माना जाता है, क्योंकि यह इफेक्टिव इफेक्टिव होता है, प्रभावित करता है, इसलिए फीमेल अधिकांशतः किसी को कहना भी नहीं पड़ा, इसमें आसानी से इसको यूजुअल जो है ये किया जाता है। तो ये मेथड हम लोग देख लिए हैं। अब हम लोग देखेंगे सर्जिकल मेथड। सर्जरी का मतलब क्या होता है? जब चीर फाड़ के माध्यम से कोई मेथड को अप्लाई किया जाता है, इसलिए उसको हम लोग बोलते हैं सर्जिकल मेथड। ये मेथड सबसे कारगर मेथड माना गया है, क्योंकि इस मेथड के बाद गर्भधारण करने की समस्या नहीं होती है। हम जानते हैं कि दो तरह के, एक होता है मेल के अंदर, मेल का रिप्रोडक्टिव ट्रैक होता है जिसमें प्रायर टेस्टिस होते हैं, टेस्टिस होते हैं जिसमें से ट्यूब जो है बाहर की तरफ निकला हुआ रहता है, इस तरह से बाहर की तरफ निकलता है, और इस तरह से इसको कह सकते हैं कि एक तरह से ट्यूब जो है ये बाहर की तरफ निकलता है, किसको लेकर, तो वास डिफरेंस को लेकर इस तरह से आता है, और ये इस तरह से वास डिफरेंस लेके आता है। तो वास डिफरेंस क्या है, वास डिफरेंस, वास डिफरेंस के दोनों तरफ से कटिंग करके, दोनों तरफ से बाइंड करके, ऐसे करके मोड़ कर इधर भी बांध देना और इधर बांध देने का जो प्रोसेस होता है, इसको हम लोग वास डिफरेंस को काट के बनाता है, इसलिए इसका नाम होता है वास्कोटॉमी। वास्कोटॉमी। और ये मेल के अंदर सर्जिकल मेथड है जिसका प्रयोग वास डिफरेंस को काट के किया जाता है। यह बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है, वेरी इफेक्टिव मेथड है, क्योंकि इस मेथड के माध्यम से जो है गर्भधारण करने, मतलब मेल के अंदर स्पर्म का जो है सेंसेशन होना, बाहर निकलना जो है वो। दूसरी बात, यह बहुत ही पुअर जो है रिवर्सल होता है, ये पुअर, वेरी पुअर रिवर्सल। इसका मतलब ये हो गया कि अगर किसी कारण बस बाई the way कोई बच्चा अगर जो है फीमेल के अंदर डेथ कर गया, तो ऐसे कंडीशन में अगर ऑपरेशन किया गया है, वास्कोटोमी किया गया है, तो फिर से रिकवर होना मुश्किल है। तो इसलिए ये थोड़ा सा ज़्यादा जो है इसमें क्या किया जाता है, तो इसमें सीमेन जो है वह बाहर नहीं आता है, सीमेन के आने की प्रक्रिया को रोक दिया जाता है, लेकिन ब्लड वेसल का जो है सेंसेशन इसमें रहता है, ब्लड वेसल इसमें जाता रहा, मतलब पेनिस में किसी भी तरह का दिक्कत नहीं होगा, लेकिन जो है जो इसके अंदर से ब्लड का रिलीजिंग होना, ब्लड रिलीजिंग जारी रहेगा, लेकिन इसके अंदर से सीमेन का रिलीजिंग बंद हो जाएगा। ठीक है, इसके इसके इससे कोई बॉडी के अंदर नो, कोई भी तरह का चेंजिंग नहीं, no change in body, body में कोई तरह का चेंजिंग नहीं दिखेगा, क्योंकि ये बॉडी के अंदर है और ये जो है इरेक्शन इसमें होते रहेगा, इरेक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, फिर पेनिस जो है स्टफ होगा, इसमें किसी भी तरह के चीज़ों का प्रयोग जो है इरेक्शन की कैपेसिटी को लॉस नहीं कर सकता है, लेकिन केवल इसमें सीमेन की आने की प्रक्रिया को अवरुद्ध किया जाती है। तो ये चीज़ हो गया वास्कोटॉमी। दूसरा होता है, दूसरा होता है फीमेल होती है, फीमेल में इसको आ, इसको हम लोग इस तरह के होते हैं स्ट्रक्चर, और ये स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं यहाँ से यहाँ तक है fallopian tube, fallopian tube. Fallopian tube को जब हम कोई चीज काट के करते हैं तो इसको हम लोग, ये तो वास डिफरेंस को काट के किया गया तो वास्कोटॉमी होगा, ट्यूब को काट के करते हैं तो इसको बोलते हैं ट्यूबिकोटॉमी के नाम से जाना जाता है। वास्कोटॉमी और ट्यूबकोटॉमी, ट्यूबकोटॉमी का प्रयोग इसीलिए किया जाता है क्योंकि इसमें फीमेल के दोनों तरफ से इसी तरह से कटिंग करके और बाइंड कर दिया जाता है, मोड़ कर, इसको भी इस तरह से मोड़ दिया जाता है, बाइंड किया गया, मोड़ के बाइंड किया, लेकिन ब्लड का सर्कुलेशन इसमें भी अवरुद्ध नहीं होता है, मतलब ब्लड वेसल जाते रहता है, ब्लड वेसल इसमें भी रहेगा, इसका मतलब सेंसेशन इसके अंदर रहेगा, मेंस्ट्रुअल साइकिल होती रहेगी, लेकिन ओवम आगे की तरफ इसमें नहीं होगा, मतलब ब्लड वेसल का फ्लो होना जारी रहेगा, अंदर में इंडोमेट्रियम भी टूटेगा, मतलब इंडोमेट्रियम भी ब्रेक डाउन होगा, केवल क्या होगा तो ओवम रिलीज होकर वहां तक नहीं आएगा। तो ये हो गया वास्कोटॉमी, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। तो वास्कोटॉमी जो हो गया यह मेनली फीमेल के लिए यूज किया जाता है, फीमेल सर्जरी है, फीमेल सर्जरी है जो जो चाहते हैं कि अपने बच्चे को जो है दो से अधिक बच्चे को जन्म नहीं दे, तो ऐसे कंडीशन में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होने के, इंटरकोर्स होने के बावजूद इस इस तरीका को अपनाया जाता है। और यह तरीका सबसे कारगर माना गया है क्योंकि इस तरीका में आ, किसी भी तरह की आ, समस्या होने की संभावना नहीं होती है, क्योंकि ब्लड इसमें मेंस्ट्रुअल साइकिल की प्रक्रिया चलती रहती है, मेंस्ट्रुअल साइकिल की प्रक्रिया नहीं रुकती क्योंकि ब्लड वेसल इससे ट्रेवल करते रहता है। केवल प्रॉब्लम कहाँ आती है तो ओवम रिलीजिंग की जो फैक्टर होता है वह कहीं ना कहीं से रुक जाता है। तो ये सारा चीज़ हो गया एबोर्स, इसमें सारा चीज़ जो है ब्लीडिंग का प्रोसेस इसमें जारी रहता है। तो ये ये चीज़ हो गया जो है सर्जिकल मेथड, और आज जो है सर्जिकल मेथड का बहुत ज़्यादा प्रयोग जो है किया जाता।